नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर हुए हैं DOPAHAR TAK की दो बड़ी खबरों को लेकर। बात कर लेते हैं पहली खबर की, जहां जबलपुर में शुक्रवार रात एनआईए ने एक साथ कई जगहों पर छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि दिल्ली से आई एनआईए की टीम ने शहर के मुस्लिम बाहुल्य इलाके बड़ी ओमती में बड़ी कार्यवाही करते हुए कई घरों में छापेमारी की है। कार्यवाही विदेशी फंडिंग से लेकर जुड़ा होना बताया जा रहा है। हालांकि अभी तक कोई स्पष्ट जानकारी सामने नहीं आई है। एनआईए की कार्रवाई के दौरान मीडिया को भी कवरेज से दूर रखा गया है। बताया जा रहा है कि दिल्ली से आई एनआईए की टीम ने जबलपुर में मकसूद कबाड़ी और एडवोकेट आतुल्ला उस्मानी की घरों पर छापेमारी की है। शहर में कुल छह स्थानों पर छापेमारी किया जाना सामने आया है। खबरों के मुताबिक एनआईए की छापेमारी में आपत्तिजनक साहित्य और हथियार मिले हैं। एनआईए की छापेमारी के दौरान करीब एक किलोमीटर तक पुलिस ने इलाके में घेराबंदी कर रखी थी और भारी संख्या में पुलिस बल इलाके में तैनात था, जिससे पूरा इलाका छावनी में तब्दील हो गया था। किसी भी शख्स, यहां तक कि मीडिया को भी अंदर नहीं जाने दिया गया। सूत्रों की माने तो बीते दिनों भोपाल, छिंदवाड़ा और हैदराबाद में हुई एनआईए की कार्यवाही में हिजबुत तहरीर के जो आतंकी पकड़ाए थे, उनसे मिले इनपुट के बाद ये कार्रवाई की गई है। बता दें कि भोपाल, छिंदवाड़ा और हैदराबाद से एनआईए ने 16 आतंकियों को पकड़ा था। इनमें से 10 भोपाल, एक छिंदवाड़ा व 5 हैदराबाद से पकड़े गए थे, जिन्हें एनआईए के ने रिमांड पर लेकर पूछताछ की थी और उनसे ही जो इनपुट मिले थे उसी के आधार पर जबलपुर में एनआईए ने ये छापेमारी की है। बात कर लेते हैं DOPAHAR TAK की दूसरी बड़ी खबर की, जहां Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शुक्रवार को अपने गृह विधानसभा बुदनी के ग्राम बकतरा में सीताराम महायज्ञ में शामिल हुए। इस दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान ने श्रद्धालुओं को संबोधित करते हुए परमात्मा से मिलन के तीन मार्ग बताए। सीएम ने कहा कि मानव जीवन में परमात्मा की प्राप्ति के लिए ऋषि मुनियों द्वारा तीन अलग-अलग मार्ग बताए गए हैं, ज्ञान मार्ग, भक्ति मार्ग और कर्म मार्ग। इन तीनों मार्गों पर चलकर भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि संत ज्ञान मार्ग से ईश्वर को प्राप्त करते हैं। मीराबाई और हनुमान की तरह ही भक्ति मार्ग से भी भगवान की प्राप्ति की जा सकती है। इसके साथ ही हम अपने जीवन में सही रास्ते पर चलकर कर्म करते हुए भी कर्म मार्ग से भी ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। इस दौरान मुख्यमंत्री ने बकतरा में एक करोड़ रुपए की लागत से सामुदायिक भवन बनाने की घोषणा की। मुख्यमंत्री ने कहा कि भगवान ने जो काम अपने लिए निश्चित कर दिया है उसको मेहनत और ईमानदारी से करेंगे तो भगवान को प्राप्त करना आसान होगा। अगर किसान पूरी मेहनत और लगन से खेती करके फसल उगाए, डॉक्टर निस्वार्थ भाव से मरीजों का इलाज करे और शिक्षक ईमानदारी से बच्चों को शिक्षा प्रदान करेंगे तो कर्म के मार्ग पर चलते हुए ईश्वर की प्राप्ति की जा सकती है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बहनें अपनी छोटी-छोटी जरूरतों को खुद ही पूरा कर सकें, इसके लिए मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना बनाई गई है। सभी महिलाओं के पंजीयन का कार्य सुनिश्चित किया गया है और 10 जून से पात्र महिलाओं के खातों में प्रतिमाह एक हजार रुपए की राशि लाडली बहना योजना के तहत डाली जाएगी। मुख्यमंत्री ने श्री राम जानकी मंदिर में पूजन किया। श्री राम जानकी मंदिर में पूजा अर्चना कर मुख्यमंत्री ने प्रदेश के नागरिकों की सुख समृद्धि की कामना की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने मंच से भजन भी गाया।